वीवर्स खुशाम दिर केते हैं आज के इस विलोग में आज मैं और मेरे साथ वसाम भाई हम दोनों भाई आए हूँ है अपने जमीन के फार्म हाउस पे अलहम्दुलिल्ला से गाओं किया आज विजट करने हैं और टाइम हो चुक है इस टाइम शाम के छे बाच चुक हैं जम लेकिन आज जो हवा थी बहुत ज्यादा जी विवर्स आप लोग यह देख सकते हैं माशाला कितनी ही बेहतरीन कपास लगी और गाओं का इतना पुर्सकून महाल है कि जिसका कोई हसाब नहीं है सबसे ज्यादा जो सकून है वो है गाओं की जिन्दगी में यह आप लोग द जिए जो आप लोग देखते रहते हैं हमारे विलोग में और यह साथ में हमारा घर डेरा ओल्ड हाउस फार्म हाउस इच अवर्टी तो अभी में और साम भाई जो हमारी पिछली जमीन है थी और मैं यह देख सकते हैं यहां का वाटर सब्लाइ सिस्ट्रम यानि नहरी पानी ही जो है वो जमीनों को लगा जा सकता है यह आप लोग देख से यह नहीर आइं करसे खाला है और यहाप हाले झाल में घाद नही जो है पहुत जहाखरी होगी हैं यह हमारा बास की जमीन है हमारे चाचु की जमीने जमीने और वह वाटर का मायना करें थे कि जो वाटर की वो खाटी होने वाली है तो उसाम भाई ने फिर लेबर का फून किया कि वो आकर इसकी खाटी शुरू करें, तो लेबर ने फिर उने कहा कि जल्द जल्द पॉसिवर जितना हो सका वो इसकी खाटी शुरू कर देंगे और ये आप लोग देख सकते हैं माशाला कितना ही बहत्रीन महोल ये गाओं का ये हमारी पीछे वाली जमीने आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर भी कपास की काश्ट की गी है अब हम लोग अपने गाओं से वापसी निकल चुकी है यह आप लोग देख सकते हैं सामने स्कूल है जहाँ पर मेरे बाबा टीचिंग किया करते थे ये स्कूल ये देखें जो बंद है इस टाइम तक और ये गाओं का रोड है अलहमदल्ला कितना ही वेहतरी रोड गाओं में बना हुआ है और ये देखें सामने बच्चे क्रिकट खेल रहे हैं लेकिन किसी को इनका क्रिकट खेलना हजम नहीं हुआ और उसमें आकर अपना ट्रेक्टर वहां पर चला कर उनकी जो पिछ थी उनकी जो स्टेडियम था उसको खराब कर दिया और ये सरासर गलती है यह अब हम लोग अपनी सिटी के करीब आ चुकी है आप लोग देखते हैं आप एक महार बेठे हुएं जो मिट्टी के बरतन मनाते हैं और ये है सांखर के नजदीक जमाली पट्रोल पंप की तरफ हम लोग गामजन हैं और ये था आज का वी लोग उमीद करता हूँ आप तमाम वीवर्स को पसंदाया हो